सभी साथियों को प्यार भरा नमस्कार, जय हिंद। अपन लोग आज से शुरू करने जा रहे हैं स्पेशल 2020 विशेष सीरीज जो होगी INDIA GEOGRAPHY के प्रश्नों की, और ये प्रश्न पटवार एग्जाम के लिए विशेष महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे। पटवार का एग्जाम की डेट आ चुकी है और अब हमें इस युद्ध के अंदर उतरना है पूरे जोश के साथ, पूरे जज्बे के साथ और अपनी पूरी तैयारी के साथ। देखते हैं कौन युद्ध जीतता है और इस युद्ध जीतने के अंदर थोड़ी सी मदद है वो मैं भी करना चाहता हूं, तो हो जाइए तैयार और करते हैं अपन INDIA GEOGRAPHY की विशेष 2020 सीरीज। देखिए साथियों, पहला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है आपको कि भारत की स्थिति कौन से गोलार्ध में है। चार विकल्प आपके सामने हैं कि भारत की स्थिति कौन से गोलार्ध में है। पहला विकल्प आप देख रहे हैं उत्तरी गोलार्ध, दूसरा देख रहे हैं दक्षिणी, तीसरा पूर्वी और चौथा उत्तर पूर्वी। शानदार प्रश्न है, भारत की स्थिति कौन से गोलार्ध में है? तो आपका उत्तर क्या आएगा? उत्तरी गोलार्ध में, दक्षिणी गोलार्ध में, पूर्वी गोलार्ध में या उत्तर पूर्वी गोलार्ध में? फटाक से इसका आंसर आप बता दीजिए फटाफट से। शाबाश, वेरी गुड। तो देखिए इसका उत्तर है वो क्या आना चाहिए? इसका उत्तर है उत्तर पूर्वी गोलार्ध के अंदर। यानी भारत की जो स्थिति है वो कौन से गोलार्ध में है? तो आपका उत्तर बनेगा भारत की स्थिति उत्तर पूर्वी गोलार्ध में। गुरुजी कैसे माने उत्तर पूर्वी गोलार्ध में? कोई लंबी चौड़ी बात नहीं है, कैसे माने आप देख सकते हैं। ये आप देख पा रहे हैं पूरे इंडिया का मैप, और इस मैप में देखिएगा पूरे विश्व का मैप। इस मैप में आप आराम से देख पा रहे हैं कि भारत की स्थिति कौन से गोलार्ध के अंदर है। देखिएगा यहां अपन चर्चा करें, जैसे ये यहां से गुजर रही है, ये जो आप लाइन देख रहे हैं जीरो डिग्री, जिसे अपन भूमध्य रेखा कहते हैं। अब पूरी पृथ्वी क्या गोल है? गोल है तो गोले का आधा हिस्सा, इसके ऊपर वाला कौन सा हो गया भाई साहब? इसके ऊपर की साइड में हो गया नॉर्थ, इसके, अ, साउथ दक्षिण की साइड में बोले तो नीचे की ओर इधर आते हैं तो क्या आ गया? साउथ आ गया। अब ये उत्तर और ये दक्षिण, ऊपर की ओर बात करें उत्तरी गोलार्ध, नीचे की ओर बात करें दक्षिणी गोलार्ध। अब देखिएगा अगर इस रेखा को अपन यहां और खींचते हैं, यह है जीरो डिग्री ग्रीनविच रेखा। इस ग्रीनविच रेखा के इधर वाला भाग कौन सा होगा? पूर्वी गोलार्ध, और इधर वाला भाग कौन सा होगा? पश्चिमी। चूंकि इंडिया की स्थिति यहां पे, तो इंडिया की स्थिति आप देख पा रहे हैं इंडिया नॉर्थ में है भूमध्य रेखा के, और बात करें ईस्ट में, ये आपका ग्रीनविच रेखा के। कुल मिला के भारत की स्थिति उत्तर में भी है, पूर्व में भी है, यानी भारत की स्थिति कौन से गोलार्ध में है? तो आपका उत्तर बनेगा भारत की स्थिति उत्तर पूर्वी गोलार्ध में है। तो एक बार फिर देखिएगा कि भारत की स्थिति कौन से गोलार्ध में, उत्तर पूर्वी गोलार्ध में। अगर इसका अक्षांश पूछा जाता आपसे कि अक्षांश है इसकी स्थिति क्या है, तो 8 डिग्री 4 मिनट उत्तरी अक्षांश से लेके और 37 डिग्री 6 मिनट उत्तरी अक्षांश तक क्या है भारत की स्थिति है। जबकि देशांतर स्थिति की बात करेंगे 68 डिग्री 7 मिनट पूर्वी देशांतर से सत्तानवे डिग्री 25 मिनट पूर्वी देशांतर। पूर्वी ही क्यों? क्योंकि भारत पूर्वी गोलार्ध में है इसलिए देशांतर पूर्वी है। उत्तर ही क्यों? क्योंकि भारत उत्तरी गोलार्ध में इसलिए अक्षांश कैसे हैं?
उत्तरी हैं। चलिए दूसरे प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो पहला क्या है, पहले में याद रखना आपको इतना ही कि भारत की स्थिति है वो कौन से गोलार्ध में, तो आपका उत्तर बनेगा भारत की स्थिति उत्तर पूर्वी गोलार्ध के अंदर। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पे आ रहा है भाई साहब कि क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व के देशों में कौन सा स्थान है। शानदार प्रश्न है कि क्षेत्रफल में अगर वैश्विक परिदृश्य में अगर अपन देखते हैं तो क्षेत्रफल में सबसे बड़ा देश कौन सा आता है? रूस आता है। सभी को पता है विश्व में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा कौन सा है? रूस है। लेकिन भाई साहब यहां पूछ क्या रहे हैं, यहां ये पूछ रहे हैं मेरे लाडलों, यहां पे ये पूछ रहे हैं कि भारत की स्थिति कौन सी है। तो आपके सामने उत्तर क्या आएगा, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व के देशों में स्थान कौन सा है? तो मेरे रसगुल्लों यहां स्थान होगा सातवां, कि क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व के देशों में कौन सा स्थान आएगा? सातवां। पहले नंबर पे कौन आता है? तो देखिएगा पहले नंबर पे बात करेंगे रूस आएगा, रूस पहले नंबर पे। दूसरे नंबर पे कौन सा आएगा? कनाडा। तीसरे नंबर पे कौन सा आएगा भाई साहब? चीन। याद रखना रुक चीन, अब आ गया भारत, रुक चीन, अब आ गया भारत। चौथे नंबर पे कौन आएगा? अमेरिका आएगा। पांचवें नंबर पे कौन आएगा? ब्राजील आएगा। छठे नंबर पे कौन आएगा? ऑस्ट्रेलिया। और सातवें नंबर पे आपका प्यारा इंडिया। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व के देशों में स्थान कौन सा है? तो आपका उत्तर बनेगा मित्रों क्षेत्रफल की दृष्टि से स्थान कौन सा है? क्षेत्रफल की दृष्टि से स्थान आ जाएगा आपका कौन सा? सातवां। अब देखिएगा नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने ये बन सकता है कि भाई साहब भारत का क्षेत्रफल है कितना? तो आपका उत्तर बनेगा बत्तीस लाख सत्यासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। यानी भारत का क्षेत्रफल कितना है? बत्तीस लाख सत्यासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। फिर नेक्स्ट प्रश्न आ सकता है कि भारत का क्षेत्रफल विश्व के क्षेत्रफल में कितना प्रतिशत है? तो आपका उत्तर में आएगा दस पॉइंट इकतालीस प्रतिशत। तो आप कहेंगे नहीं है, तो कितना है? दो पॉइंट में चार प्रतिशत। याद रखना कि विश्व के क्षेत्रफल में भारत का क्षेत्रफल कितने प्रतिशत है? तो मित्रों साथियों गौर करना, दो पॉइंट में चार प्रतिशत। और अभी तक अगर आपने सेशन को शेयर नहीं किया तो आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। सेशन को फटाफट से शेयर कर दीजिएगा, ठीक है? आपके साथ साथ लोगों तक भी ये बात पहुंचनी चाहिए। वेरी गुड, चलें करते हैं अपन आगे की बात। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पे आ रहा है कि भारत के किस राज्य का समुद्री तट सबसे अधिक लंबा? शानदार प्रश्न, स्पेशल प्रश्न है आपके लिए कि भारत के किस राज्य का समुद्री तट सबसे अधिक लंबा है। तो पहली बात तो मेरे लाडलों यहां आपसे प्रश्न यह बन सकता है कि समुद्री तट है वो कितने राज्य समुद्री तट पे हैं? पहला प्रश्न और पहला उत्तर नो कि भारत के कितने राज्य समुद्री तट पर हैं, तो आपका उत्तर आएगा जी नौ राज्य समुद्री तट पर हैं। फिर प्रश्न आएगा गुरुजी दूसरा क्या, समुद्री तट पे नौ राज्य हैं, लेकिन प्रश्न यूं बन जाएगा मेरे लाडलों की समुद्री तट पर राज्य नौ हैं और ये कितने किलोमीटर की है, यानी भारत की समुद्री सीमा, तटीय सीमा कितनी है, तो आपका उत्तर होगा इकसठ सौ किलोमीटर। शानदार प्रश्न, लेकिन फिर इसमें ट्विस्ट आ गया।
कि तटीय सीमा इकसठ सौ किलोमीटर है, लेकिन यहां बात यह बन जाती है कि अगर अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप इन दोनों को मिला लेते हैं तो कितनी आएगी? मित्रों, अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप दोनों को मिला लेते हैं तो पिछहत्तर सोलह पॉइंट में पांच किलोमीटर इसका राइट आंसर आ जाएगा। तो भारत के किस राज्य का समुद्री तट सबसे अधिक लंबा है? अब अपने को इस मेन मुद्दे पे आना है, तो गौर कीजिएगा, यह स्क्रीनशॉट साथ साथ लेंगे आप, ठीक है। भारत के किस राज्य का समुद्री तट सबसे अधिक लंबा है? तो इसका जो राइट आंसर आ जाएगा मित्रों वो आएगा गुजरात। गुजरात की तटीय सीमा सबसे ज्यादा लंबी है, गुजरात की तटीय सीमा सबसे ज्यादा लंबी है। अब देखते हैं जरा अपने सामने समुद्र तटीय सीमा पर जो राज्य हैं वो आपके सामने मानचित्र पे हैं। पहला अपन ने कहा गुजरात है, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल। अब सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा लंबी जो सीमा है वो किसकी है मित्रों? गुजरात की है। उसके बाद बात करें गुजरात की सबसे ज्यादा लंबी है तो सबसे कम किसकी है? साथियों ये नौ नंबर पे, नौ नंबर पे लगा रखा है गोवा, इसकी सबसे कम है। यानी सबसे ज्यादा लंबाई किसकी है? तो आपका उत्तर बनेगा सबसे ज्यादा लंबाई गुजरात की, सबसे कम किसकी है? गोवा की। अब सुनिएगा, सबसे ज्यादा गुजरात सबसे कम गोवा, मान गए। पर्सन ऐसे आ जाए, इस तट के दो टुकड़े कर दे अगला कि पूर्वी तट पर, कौन से तट पर? पूर्वी तट पर सर्वाधिक लंबाई कौन से राज्य की है? तो आपका उत्तर होगा आंध्र प्रदेश। पूर्वी तट पे सर्वाधिक लंबाई किसकी? आंध्र प्रदेश की। पश्चिमी तट पे सर्वाधिक लंबाई किसकी? गुजरात की। अगर ऑल ओवर पूछा जाए तटीय सीमा सर्वाधिक लंबी किसकी है तो आपका उत्तर आएगा गुजरात। चलो ठीक है, अब तटीय सीमा के साथ साथ अपन एक बात और कर लेते हैं। क्या कर लेते हैं देखिएगा, तटों के नाम आते हैं भाई साहब, ठीक है। गुजरात के पास वाले तट को क्या कहते हैं? कच्छ का तट, काठियावाड़ तट, एक ही बात। उसके बाद महाराष्ट्र के सहारे सहारे जो तट है उसे कोंकण तट, कौन सा तट? कोंकण। उसके बाद कर्नाटक के सहारे जो तट है उसे कहते हैं कन्नड़ तट या केनरा तट। केरल के सहारे जो तट है इसे कहते हैं मालाबार तट। और भारत में सबसे पहले मानसून कहां प्रवेश करता है? मालाबार तट पर ही प्रवेश करता है। उसके बाद प्रश्न आएगा तमिलनाडु, तमिलनाडु वाले तट को कोरोमंडल, और लौटता हुआ जो मानसून आता है मित्रों, वो लौटते हुए मानसून से वर्षा कहां होती है? कोरोमंडल तट पर। प्रश्न आ जाएगा कि भारत के कौन से तट पर लौटते हुए मानसून से वर्षा होती है? तो कोरोमंडल तट पर लौटते हुए मानसून से वर्षा होती है। जब सर्दियों में ये इस प्रकार से आती हैं हवाएं, तो यहां से तो ये पैरेलल निकल रही हैं ओडिशा के सहारे, लेकिन इस तमिलनाडु के तट पे जाके टकराती हैं, और टकराती हैं तो खूब धनाधन धनाधन वर्षा होती है। तो लौटते मानसून से सर्दियों के अंदर दिसंबर जनवरी में कहां वर्षा होती है? कोरोमंडल तट पर वर्षा होती है। उसके बाद नेक्स्ट बात आएगी कि कोरोमंडल तट के बाद में नेक्स्ट बात करें अपन, ये जो आपका दिख रहे हैं उड़ीसा के पास वाला भाग, इसे कहते हैं उत्तरी सरकार तट, उस सॉरी आंध्र प्रदेश के पास उत्तरी सरकार तट, और बात करें उड़ीसा के पास कौन सा उत्कल तट, और पश्चिम बंगाल के पास वाले तट को कहते हैं वेगा तट। तो तटीय राज्यों की संख्या कितनी है? नौ।
तटीय राज्यों की संख्या कितनी? नौ। और सर्वाधिक जो तटीय सीमा है वो गुजरात। सबसे कम तटीय सीमा कौन लगाता है? गोवा। टोटल तटीय सीमा कितनी है? इकसठ सौ किलोमीटर। लेकिन प्यारे साथियों, आपसे यह पूछा जाता है कि लक्षद्वीप और अंडमान, अगर इन दोनों को मिला लेंगे तो कितनी हो जाएगी? तो हो जाएगी पिचहत्तर सोलह किलोमीटर। पॉइंट में पांच है, कोई दिक्कत नहीं, पिचहत्तर सोलह किलोमीटर याद कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। भारत के निम्नांकित राज्यों में से कितना शानदार गुलगुला सा प्रश्न है। भारत के निम्नांकित राज्यों में से किसके तीन तरफ अंतरराष्ट्रीय सीमा? शानदार प्रश्न। टाइम देता हूं आपको, फटाफट से इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। भारत के निम्नांकित राज्यों में से किसके तीन तरफ अंतरराष्ट्रीय सीमा है? शानदार प्रश्न है। असम के तीन तरफ है, नागालैंड की तीन तरफ है, त्रिपुरा के तीन तरफ है, मिजोरम के तीन तरफ है। फटाफट से उत्तर बताइए, देखता हूं। देखिए तीन तरफ, अरे मैजिक प्रश्न के अंदर तीन तरफ तो, और भाई साहब तीन तरफ किसके? त्रिपुरा के। यानी त्रिपुरा जो है वो तीन ओर से अंतरराष्ट्रीय सीमा से घिरा हुआ राज्य है, उसके तीनों तरफ अंतरराष्ट्रीय सीमा है। देखते हैं किस प्रकार है। ये लीजिए, ये आपका भाई साहब त्रिपुरा है। अब त्रिपुरा के इधर भी बांग्लादेश है, इधर भी बांग्लादेश है, इधर भी बांग्लादेश है, यानी ये तीन ओर से घिरा हुआ, इसीलिए इसका नाम क्या है? त्रिपुरा है। अब देखिएगा, ये जो त्रिपुरा आप देख रहे हैं, यानी मैं यूं कह सकता हूं मेरे मित्रों कि ये जो आपका पूरा का पूरा सात राज्य देख रहे हैं, सेवन सिस्टर के नाम से इन्हें जाना जाता है। इनके अंदर अरुणाचल प्रदेश भी आता है, असम भी आता है, मेघालय आता है, त्रिपुरा आता है, मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड, ये सात हैं। लेकिन अगर आठवीं सिस्टर पूछी जाए तो वो कौन है? सिक्किम है। आठवीं सिस्टर कौन सी है? सिक्किम है। यहां पे आप एक देश देख रहे हैं, इस देश का नाम है भूटान, ठीक है, ये भूटान है। यहां पे आप देख रहे हैं कौन सा है? बांग्लादेश है। और बांग्लादेश के बाद में अगर अपन बात करते हैं, यहां पे कौन सा है? यहां पे म्यांमार है, यहां पे कौन सा? म्यांमार। और बाकी ये अब जानते हैं ये कौन सा? चीन है। अब प्रश्न इनमें स्पेशल प्रश्न और बनाऊंगा मैं, क्या आपने देख लिया सेवन सिस्टर, त्रिपुरा तीन ओर से घिरा हुआ। मान लेते हैं प्रश्न आ गया कि यहां आप देख के ये बताएं निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से बांग्लादेश के साथ, किसके साथ? बांग्लादेश के साथ दो बार सीमा कौन लगा रहा है? एक बार लगा ली, फिर स्पेस आ गया, फिर एक बार लगा रहा है, तो ये कौन सा आ जाएगा? असम। असम यहां भी सीमा लगा रहा है, फिर यहां भी लगाएगा, यानी बांग्लादेश के साथ दो बार सीमा कौन लगा रहा है मित्रों? असम लगा रहा है। इन सातों को क्या कहते हैं? सेवन सिस्टर कहते हैं, सात बहनें कहते हैं। सात बहनें थी, सिक्किम ने कहा भैया मुझे भी मिला लो, आठ हो जाते हैं, तो ये होगी आठ बहनें। कितनी बहनें होगी? आठ बहनें हो गई। ये अपने जो आपका पूरा का पूरा उत्तर पूर्वी भारत है, ये पूरे के पूरे स्टेट आपको याद रखने। अगर इन स्टेटों का क्रम पूछा जाए, इधर से याद रखना आपको ज्यादा कुछ नहीं, अन्ना की मम्मी, ये ए, फिर ना, की मम्मी, अन्ना की मम्मी, यानी अरुणाचल, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम। अरुणाचल, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम। अन्ना की मम्मी, काम खत्म। ये म्यांमार के साथ सीमा लगा रहे हैं। किसके साथ सीमा लगा रहे हैं? म्यांमार के साथ सीमा लगा रहे हैं। उसके बाद में नीचे ये सीमा बांग्लादेश के साथ शुरू हो जाती है, जिसमें मिजोरम है, त्रिपुरा है, असम है, मेघालय है और ये आपका कौन सा पश्चिम है? बंगाल। ये किसके साथ सीमा लगा रहे हैं? ये अपना सीमा लगाते हैं मित्रों बांग्लादेश के साथ। किसके साथ सीमा लगा रहे हैं भाई साहब? बांग्लादेश। तो त्रिपुरा तीन ओर से घिरा हुआ है। इसके बाद नेक्स्ट बात करें अपन, निम्नलिखित में से किस राज्य की सीमा बांग्लादेश से नहीं मिलती? धांसू प्रश्न अभी बताया वही आ गया। निम्नलिखित में से किस राज्य की सीमा है बांग्लादेश से नहीं मिलती है? बता दीजिए फटाफट से। अब इसमें ज्यादा सोचना नहीं। मैंने भी क्या बताया आपको, मैंने भी आपको एक बात बताई थी, और वो बात क्या थी? वो बात थी अन्ना की मम्मी, अन्ना की मम्मी। अब अन्ना की मम्मी में देखिएगा अरुणाचल, नागालैंड, मणिपुर। अब मणिपुर तो ऊपर ही रह गया ना, तो ये मणिपुर है भाई साहब, ये बांग्लादेश के साथ सीमा नहीं लगाता, और बाकी तीनों के तीनों बांग्लादेश के साथ सीमा लगा रहे हैं। मेघालय भी लगाता है, त्रिपुरा भी लगाता है और मिजोरम भी लगाता है। चलिए करते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर अपन झुकाव। ये आपके सामने बांग्लादेश के साथ सीमा लगाने वाले कौन से हैं देख लीजिएगा। मिजोरम भी लगा रहा है बांग्लादेश के साथ सीमा, बांग्लादेश के साथ सीमा त्रिपुरा भी लगा रहे हैं, बांग्लादेश के साथ सीमा मेघालय भी लगा रहे हैं, बांग्लादेश के साथ सीमा आपका असम भी लगा रहे हैं, और बांग्लादेश के साथ सीमा आपका पश्चिम बंगाल भी लगा रहे हैं। ठीक है, तो ये रही बात बांग्लादेश के साथ सीमा लगाने वाले पांच राज्यों की। शानदार प्रश्न ये भी है कि बांग्लादेश के साथ सीमा है ये सर्वाधिक है। भारत है वो जितने देशों के साथ सीमा लगाता है उसमें सर्वाधिक सीमा किसके साथ लगा रहा है? वो बांग्लादेश के साथ लगा रहे हैं। चार हजार छियानवे किलोमीटर। कितने किलोमीटर? चार हजार छियानवे किलोमीटर है बांग्लादेश के साथ सीमा लगा रहे हैं। नेक्स्ट प्रश्न, बांग्लादेश के साथ सीमा सर्वाधिक लगाता है, चार हजार छियानवे अच्छी बात है, लेकिन याद रखेंगे बांग्लादेश जो है इसके साथ सीमा बनाने वाले स्टेट कितने हैं? स्टेट इसके साथ पांच हैं। पश्चिम बंगाल है, असम है, मेघालय है, त्रिपुरा है, मिजोरम है। मेघालय, असम, त्रिपुरा, मिजोरम और पश्चिम बंगाल। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर। प्रश्न है, इनमें से कौन सा देश भारत के साथ सबसे लंबी स्थलीय सीमा बनाता है? भाई साहब अभी भी क्या, अभी क्या बताया मैंने आपको? अभी मैंने आपको यह बताया कि भारत के साथ सबसे लंबी स्थलीय सीमा कौन बनाता है। ज्यादा सोचना विचारना नहीं है, भारत के साथ सबसे ज्यादा स्थलीय सीमा बांग्लादेश बनाता है। इसके लिए करना क्या है, भारत के साथ स्थलीय देश सीमा लगाते हैं, आपको एक ही लाइन याद करनी है, बचपन। और बचपन में एक क्या किया, बचपन में एमबीए कर लिया। बचपन में क्या कर लिया, एमबीए। होशियार बच्चे बचपन में एमबीए कर लेते हैं ना, बचपन में एमबीए कर लिया। अब वैसे क्या हो गया भाई साहब बांग्लादेश, जैसे क्या हो गया चीन, पैसे पाकिस्तान, न से नेपाल, एम से म्यांमार, फिर भूटान, अफगानिस्तान।
सर्वाधिक सीमा कौन लगा रहा है? बांग्लादेश। और सबसे कम सीमा कौन लगा रहा है? अफगानिस्तान। बस हो गया यार। सर्वाधिक सीमा कौन लगा रहा है? बांग्लादेश। और सबसे कम सीमा कौन लगा रहा है? अफगानिस्तान। तो याद रखें, सर्वाधिक सीमा बांग्लादेश, सबसे कम सीमा अफगानिस्तान। भारत की स्थलीय सीमा की लंबाई कितनी है? प्रश्न ये भी बनता है। सुनिए, भारत की जो स्थलीय सीमा, इस स्थलीय सीमा की जो लंबाई है मित्रों वो है 15,200 किलोमीटर। भारत की स्थलीय सीमा की लंबाई कितनी है? <coughs> सॉरी, 15,200 किलोमीटर भारत की स्थलीय सीमा की लंबाई। और इसमें सबसे लंबी सीमा कौन लगा रहा है? बांग्लादेश। और सबसे कम सीमा कौन लगा रहा है? अफगानिस्तान लगा रहा है। फिर चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। भारत के किस प्रदेश की सीमा तीन देशों से मिलती है? शानदार प्रश्न, अच्छा प्रश्न। अरुणाचल, सिक्किम, पश्चिम बंगाल, यानी तीन देशों के साथ सीमा बनती है। जरा सोचिए, बताइए, फटाफट से बताइए, कितना शानदार। मतलब मैं यूं कहूं, इस प्रश्न को देख के हर व्यक्ति के मुंह से ऐसे लार टपकने लग जाए कि इतना इजी प्रश्न कैसे आ सकता है। इजी नहीं है, ये बड़ा ही शानदार प्रश्न है। ये प्रश्न इसमें आप देख सकते हैं, अरुणाचल, सिक्किम, पश्चिम बंगाल, ये तीनों के तीनों भाई साहब कितने कितने देशों के साथ सीमा लगा रहे हैं? तीन तीन देशों के साथ सीमा लगा रहे हैं। देखिएगा, देख सकते हैं, अरुणाचल प्रदेश, इधर से भूटान, इधर से चीन, इधर से म्यांमार, लगा रहा है कि नहीं लगा रहा है? लगा रहा है। सिक्किम, इधर से भूटान, इधर से नेपाल, और इधर से आपका कौन सा आ गया? भूटान आ गया, नेपाल आ गया, चीन आ गया। अब बात कर लेते हैं इधर से पश्चिम बंगाल की। पश्चिम बंगाल नेपाल के साथ भी लगाता है, भूटान के साथ भी लगाता है और बांग्लादेश के साथ भी लगाता है। ठीक है, ये पश्चिम बंगाल यहां ऊपर तक जाके इस प्रकार से भूटान के साथ भी, नेपाल के साथ भी और बांग्लादेश के साथ भी। कुल मिला के इतना याद रखना है कि पश्चिम बंगाल जो है ये भी तीन के साथ, सिक्किम भी तीन के साथ, अरुणाचल भी तीन के साथ, और एक लद्दाख की सीमा है, ये लद्दाख की सीमा भी तीन के साथ है, पाकिस्तान के साथ, अफगानिस्तान के साथ और चाइना के साथ। आप कहेंगे लद्दाख क्यों सर, जम्मू कश्मीर क्यों नहीं? तो भाई साहब लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश बन गया, अब जम्मू कश्मीर कोई स्टेट नहीं है, राज्य नहीं है। नेक्स्ट प्रश्न, आठ डिग्री जल चैनल किसके मध्य? शानदार प्रश्न, देखिए और बताइए फटाफट से, आठ डिग्री जल चैनल किसके मध्य है? फटाफट बताइए, आठ डिग्री जल चैनल किसके मध्य? तो भाई साहब आठ डिग्री जल चैनल किसके मध्य है? ये आठ डिग्री जल चैनल किसके मध्य? फटाफट से बताइए, फटाफट से बताइए। आठ डिग्री जल चैनल मालद्वीप और मिनिकाय, मालद्वीप और मिनिकाय के मध्य आठ डिग्री।
मिनिकाय और लक्षद्वीप के मध्य नौ डिग्री, अंडमान और निकोबार के मध्य दस डिग्री, दक्षिणी अंडमान व लिटिल अंडमान, इसके मध्य है डंकन पास। कौन सा पास भाई साहब? डंकन पास। आठ डिग्री जल चैनल, ये मालद्वीप और मिनिकाय। नौ डिग्री जल चैनल, मिनिकाय और लक्षद्वीप। दस डिग्री जल चैनल, अंडमान व निकोबार। और दक्षिणी अंडमान और लिटिल अंडमान के बीच में कौन सा चैनल है? तो डंकन पास है। स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। आठ डिग्री मालद्वीप और मिनिकाय के बीच में, नौ डिग्री मिनिकाय और लक्षद्वीप के बीच में, दस डिग्री अंडमान और निकोबार के बीच में, डंकन पास दक्षिणी अंडमान व लिटिल अंडमान के बीच में। अब देखिएगा, ये आपका अरब सागर में लक्षद्वीप है और अरब सागर में लक्षद्वीप है, ये मिनिकाय देख रहे हैं, मिनिकाय लक्षद्वीप का हिस्सा है, इसके नीचे मालद्वीप है। तो यहां से क्या है ना, आठ डिग्री अक्षांश रेखा है, वो सागर से गुजर रही है। आठ डिग्री अक्षांश रेखा के <coughs> आठ डिग्री अक्षांश रेखा के उत्तर की ओर जाने पर क्या है? मिनिकाय है। नीचे क्या है? मालद्वीप है। ये चैनल बन गया आठ डिग्री जल चैनल। अब देखिए, मिनिकाय, मिनिकाय और लक्षद्वीप की जो मुख्य भूमि है, इसके बीच में नौ डिग्री का अंतर है, नौ डिग्री का अंतर है, ठीक है। और ये जो कवरती देख रहे हैं आप, ये लक्षद्वीप की राजधानी। कवरती क्या है? लक्षद्वीप की राजधानी है। यानी कवरती कहां की राजधानी है? कवरती लक्षद्वीप की राजधानी है। आंद्रेत द्वीप है, चेलेट द्वीप है, बित्रा द्वीप है, बंगरम है, अगाती है, अमीनी है, कडमट है, ये सारे कहां के हैं? ये लक्षद्वीपों का जो समूह है उसी के अंदर। तो आठ डिग्री नौ डिग्री हो गए। अब देखिए आगे, ये है दस डिग्री। ये कितने डिग्री भाई साहब? दस डिग्री। दस डिग्री किसके बीच में है? दस डिग्री अंडमान और निकोबार के बीच में। अंडमान का कौन सा भाग? अंडमान में सबसे नीचे नीचे जो है वो है लिटिल अंडमान। निकोबार में सबसे ऊपर ऊपर कौन सा है? कार निकोबार। और इन दोनों के बीच में कितने डिग्री रेखा है? दस डिग्री। इसे कहते हैं दस डिग्री चैनल। तो दस डिग्री चैनल किस किस के बीच में है? अंडमान और निकोबार के बीच में। अगर अंडमान और निकोबार नहीं पूछा जाए तो लिटिल अंडमान और कार निकोबार के बीच में। अब देखिएगा, अंडमान जो है उसके कई पार्ट हैं, अंडमान के कई पार्ट हैं, जैसे कि लिटिल अंडमान, यहां पे आता है नॉर्थ यानी उत्तरी अंडमान, मध्य अंडमान और ये आ गया दक्षिणी अंडमान। कुल मिला के याद करना है तीन अंडमान, उत्तरी अंडमान, मध्य अंडमान और दक्षिणी अंडमान। अंडमान की राजधानी क्या है? तो आप याद करेंगे पोर्ट ब्लेयर। क्या है भाई साहब? Port Blair. पोर्ट ब्लेयर कहां की राजधानी है? अंडमान की। और यहीं पे, यहीं पे एक सेल्यूलर जेल है जिसे कहा जाता है काला पानी, यानी भारत में पहले काले पानी की सजा दी जाती थी, ये पोर्ट ब्लेयर के अंदर सेल्यूलर जेल, ठीक है। अब बात करते हैं नेक्स्ट, तो दस डिग्री चैनल किसके बीच में? निकोबार और अंडमान के बीच में।
निकोबार में कार निकोबार, अंडमान में लिटिल अंडमान। और लिटिल अंडमान और जो आपका दक्षिणी अंडमान है, इन दोनों के बीच में डंकन पास है, जिसे 11 डिग्री चैनल भी कहा जाता है। यहीं पे बेरन ज्वालामुखी है, यहीं पे नारकोंडम ज्वालामुखी है। बेरन और नारकोंडम ये कहाँ के ज्वालामुखी हैं? भारत के। भारत में कहाँ पे? अंडमान के साइड में, यानी अंडमान निकोबार द्वीप समूह में शामिल। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। यहां देख सकते हैं आप, ये अंडमान निकोबार को छोटे स्टेट पे, छोटे लेवल पे देख सकते हैं आप मैप के अंदर देखिएगा। डिगलीपुर यहाँ की एक सिटी है, पोर्ट ब्लेयर यहाँ का एक शहर है, कार निकोबार बड़ा शहर है, और कैमरोटा बड़ा शहर है, और कैम्बेल बे भी है, ये खाड़ी है, ठीक है। अब अंडमान निकोबार के पास में जो आपका है वो क्या है? सुमात्रा है। सुमात्रा, सुमात्रा बोले तो इंडोनेशिया का एक पार्ट है सुमात्रा जावा। तो सुमात्रा पास में है कि जावा पास में, प्रश्न आ सकता है। तो आपका उत्तर क्या होगा? सुमात्रा पास में। यानी भारत का सबसे निकटतम पड़ोसी अपन किसे मानते हैं समुद्र में? श्रीलंका को। अब इंडोनेशिया अपने को दूर दिखता है, लेकिन इंडोनेशिया भी अपना निकटतम पड़ोसी देश है समुद्र के अंदर। एक शानदार प्रश्न और बन गया, मलक्का जल संधि किस किस के बीच में? मलक्का जल संधि मलेशिया और इंडोनेशिया के बीच में। प्रश्न आ जाए कि मलक्का जल संधि किस किस के बीच में है? मलेशिया और इंडोनेशिया के बीच में। यहां पे सुमात्रा वाला पार्ट है। ये विश्व की सबसे लंबी जल संधि है। विश्व की जितनी भी जल संधि है, सबसे लंबी जो जल संधि है वो कौन सी है? मलक्का जल संधि। कौन सी? मलक्का जल संधि। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर। पांडिचेरी केंद्र शासित प्रदेश कितने राज्यों में फैला हुआ है? अच्छा प्रश्न। पांडिचेरी कितने केंद्र, पांडिचेरी केंद्र शासित प्रदेश कितने राज्यों में? एक दो तीन चार फटाफट से बताइए, सीधा सा प्रश्न है। तीन में फैला हुआ। कितने में फैला हुआ भाई साहब? तीन में। पांडिचेरी कितने में फैला हुआ? तीन में। नेक्स्ट प्रश्न, तीन कौन कौन से हैं? देख सकते हैं आप तीन कौन कौन से हैं। तीन में एक तो आता है माहे, ये केरल के अंदर। एक आता है कराईकल, ये तमिलनाडु में। एक पांडिचेरी खुद तमिलनाडु, और एक आता है मित्रों यनम नाम का स्थान जो आंध्र प्रदेश में। तो पांडिचेरी कितने राज्यों में फैला हुआ है? तो आपका उत्तर आ जाएगा पांडिचेरी तीन राज्यों में, एक केरल, एक तमिलनाडु और एक आपका कौन सा आ जाएगा आंध्र प्रदेश। ठीक है, चलें नेक्स्ट प्रश्न की ओर। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य, इजी प्रश्न जो सबके मुख जबानी याद है, कोई नहीं भूल सकता इस प्रश्न को। फटाफट चलें, सबसे बड़ा जो राज्य है वो कौन सा? राजस्थान। राजस्थान के बाद में मध्य प्रदेश, फिर महाराष्ट्र, फिर उत्तर प्रदेश। याद एक ही लाइन में करना है कि राम है ये महान है, राम क्या है? महान है। रा से राजस्थान, मैं से मध्य प्रदेश, महान से महाराष्ट्र। राम है जो महान है, बस कुछ नहीं, राम है महान है। रा से राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, राम महान है। राम महान है तो इनका जन्म भूमि कहाँ पे? अरे भाई कहाँ पे? उत्तर प्रदेश, बस उत्तर प्रदेश में। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य कौन सा? राजस्थान।
जनसंख्या में अगर बात करें तो उत्तर प्रदेश। अगला प्रश्न, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा। अरे भाई साहब बड़ा बता दिया तो छोटा भी बता दो, छोटे में कुछ नहीं याद नहीं करना। जीएसटी ना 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 ना, जीएसटी ना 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 ना, G for Goa, S for Sikkim, T for Tripura. GST आप वाला नहीं है, गुड्स एंड सर्विस टैक्स नहीं। जीएसटी का मतलब गोवा सिक्किम त्रिपुरा, जीएसटी का मतलब गोवा सिक्किम त्रिपुरा। सबसे छोटा कौन सा है? गोवा है। और बात करें सबसे बड़ा कौन सा है? सबसे बड़ा राजस्थान है। करते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। भारतीय मानक समय की याम्योत्तर नहीं गुजरती है, कितना अच्छा प्रश्न। यानी भारतीय मानक समय रेखा, भारतीय मानक समय रेखा साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर। अब ये कहां से नहीं गुजरती? ये ऐसे गुजरती है। एक ही लाइन याद करनी है, आंधी में उड़ा छत्ता ऊपर गया, आंधी में उड़ा छत्ता किधर गया? ऊपर गया। आंधी में उड़ा छत्ता ऊपर गया। अब आंधी में उड़ा छत्ता ऊपर गया तो इसमें झारखंड आ रहा है क्या? कहीं नहीं आ रहा, तो झारखंड से ये नहीं गुजरती। भारतीय मानक समय की याम्योत्तर यानी साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी दिशांतर जो भारत का मानक समय है। विश्व की मानक समय रेखा जीरो डिग्री, भारत की मानक समय रेखा साढ़े बयासी, और साढ़े बयासी कहां से नहीं गुजरती है? तो मित्रों याद रख लीजिएगा, साढ़े बयासी झारखंड से नहीं गुजरती है, साढ़े बयासी उत्तर प्रदेश से गुजरती है, साढ़े बयासी मध्य प्रदेश से गुजरती है, साढ़े बयासी उड़ीसा से भी गुजरती है, छत्तीसगढ़ से भी गुजरती है, आंध्र प्रदेश से भी गुजरती है, लेकिन झारखंड से नहीं गुजरती है। बस भारतीय मानक समय की याम्योत्तर रेखा कहां से नहीं गुजरती? झारखंड से। भारत का मानक समय कहां के मानक समय से? इलाहाबाद के अंदर नैनी नाम का स्थान है, वहां का मानक समय, वहां का स्टैंडर्ड टाइम भारत का स्टैंडर्ड टाइम है। भारत के पूर्वी और पश्चिमी भाग में लगभग कितने घंटे का फर्क होता है? दो घंटे का फर्क होता है। चलें चलते हैं आगे। आदम का पुल किन दो देशों के बीच में है? इजी सा प्रश्न है। आदम का पुल भारत और श्रीलंका के बीच में। किसके बीच में है? भारत और श्रीलंका के बीच में आदम का पुल है। बस आदम का पुल किसके बीच में? भारत और श्रीलंका के बीच में। प्रश्न आ सकता है, पाक जल चैनल, पाक की खाड़ी, ये किसके बीच में है? तो आपका उत्तर आएगा भारत और श्रीलंका। भारत और पाकिस्तान मत कर देना। प्रश्न आ जाए पंबन द्वीप कहां पे है? भारत और श्रीलंका के बीच में। प्रश्न आ जाए रामेश्वरम द्वीप कहां पे है? भारत और श्रीलंका के बीच में। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। सर्वप्रथम इंडिया शब्द का प्रयोग भारत के लिए किस भाषा में किया गया? इंडिया शब्द का प्रयोग, इंडिया शब्द का प्रयोग कौन सी भाषा में हुआ? ग्रीक भाषा में हुआ। अब देखिएगा, भारत का नाम इंडिया भी, इंडिया, इंडिया शब्द का प्रयोग तो ग्रीक भाषा में हो गया। सिंधु नदी बहती थी, यूनानी लोग आए, उन्होंने सिंधी, सिंधु नदी को, सिंधु नदी के बारे में इंडस शब्द काम में लिया और इंडस के आधार पर क्या नाम पड़ गया? इंडिया पड़ गया। उसके बाद भारत नाम कैसे पड़ा? राजा भरत के आधार पे। हिंदुस्तान, ईरानी लोग आए, ईरानी लोग आए, अरबी लोग आए, इन्होंने सैको है बोला, सिंधु नदी को हिंदू नदी और इसके आसपास वाले क्षेत्र को हिंदुस्तान कह दिया। इंडिया शब्द का प्रयोग है ये ग्रीक भाषा में सबसे पहले। अगला प्रश्न, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश है। मुझे पता है इसमें आप गच्चा खाओगे, पक्का गच्चा खाओगे, टांटिया प्रश्न है। हाँ शाबाश, बहुत बढ़िया। आप में से लोग कर रहे हैं अंडमान निकोबार, लेकिन भाई साहब ये नहीं है, इसका उत्तर है लद्दाख। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश वर्तमान में, वर्तमान में भारत में 28 राज्य हैं, 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। इन 28 राज्यों में 8 केंद्र शासित प्रदेशों में सबसे बड़ा कौन सा? लद्दाख। लद्दाख के बाद में सेकंड नंबर पे जम्मू कश्मीर, फिर अंडमान निकोबार, फिर दिल्ली। तो याद रखेंगे लद्दाख सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश है। और बात करते हैं केंद्र शासित प्रदेश बड़े के साथ साथ छोटे की। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा होगा? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जो केंद्र शासित प्रदेश है वो कौन सा है? सबसे छोटा छोटा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? लक्षद्वीप। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो आपका उत्तर आएगा सबसे बड़ा लद्दाख है। सबसे छोटा कौन सा है? लक्षद्वीप। ले लद्दाख ऊपर, ले लक्षद्वीप नीचे, ले लद्दाख ऊपर, ले लक्षद्वीप नीचे, जय जम्मू ऊपर, जय चंडीगढ़ नीचे से दूसरे नंबर पे, बस कोई दिक्कत नहीं, हो गया याद। लक्षद्वीप नीचे नीचे और लद्दाख ऊपर ही ऊपर। सबसे बड़ा, सबसे बड़ा पूछे लद्दाख, सबसे छोटा लक्षद्वीप। ये जो क्रम देख रहे हैं ये आरोही क्रम है, छोटे से बड़े की ओर। और अभी जो अपन ने पिछली स्लाइड में देखा था वो अवरोही क्रम था, बड़े से छोटे की ओर। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? लक्षद्वीप। चलिए, भारत की उत्तर से दक्षिण लंबाई कितनी? भारत की उत्तर से दक्षिण लंबाई कितनी? कि अपने इंडिया की उत्तर से दक्षिण कितनी है? फटाफट उत्तर दे देंगे आप। बत्तीस चौदह किलोमीटर भारत की उत्तर से दक्षिण है और पूर्व से पश्चिम ये कितनी है? उनतीस तैतीस किलोमीटर। यानी ये तो है पश्चिम से लेके पूर्व की ओर और ये है उत्तर से लेके दक्षिण की ओर। बस भारत की उत्तर से दक्षिण लंबाई कितनी है? बत्तीस चौदह और पूर्व से पश्चिम कितनी है? उनतीस तैतीस। ठीक है, चलते हैं आगे। अब देखिएगा, ये उत्तर से दक्षिण वाली जो लंबाई है, ये वाली जो लंबाई देख रहे हैं, ये वाली है, ये है कितनी? बत्तीस तैतीस, आठ डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छह। और ये वाली जो आप देख रहे हैं अड़सठ डिग्री सात मिनट से सत्तानवे डिग्री पच्चीस तक, ये कितनी है? तो इसमें आ जाएगा आपका उनतीस तैतीस। और ये जो आप लाइन देख रहे हैं ये साढ़े बयासी, जो भारत की मानक समय रेखा है। भारत की क्या है? मानक समय रेखा है। अब जरा गौर करना मेरी बात पे, भारत की मुख्य भूमि का जो बिंदु है दक्षिणी वो ये है, वैसे भारत की दक्षिणी जो भूमि है वो आपका पिग्मेलियन पॉइंट अंडमान निकोबार में, मुख्य भूमि का कन्याकुमारी, मुख्य भूमि का दक्षिणी बिंदु कन्याकुमारी। और वैसे पूछा जाए भारत का दक्षिणतम बिंदु तो आपका आएगा इंदिरा पॉइंट, जिसे पिग्मेलियन पॉइंट भी कहा जाता है। ठीक है, उत्तरतम बिंदु कौन सा? इंदिरा कोल है। उत्तरतम बिंदु कौन सा? इंदिरा कोल है। और दक्षिणतम बिंदु कौन सा? कन्याकुमारी, केप कैमरिन। उसके बाद देखिएगा दक्षिणतम बिंदु कौन सा है भाई साहब? दक्षिणतम बिंदु इंदिरा पॉइंट निकोबार में बताया आपको। उत्तरतम बिंदु इंदिरा कोल है जम्मू कश्मीर में। पश्चिम बिंदु, अब जम्मू कश्मीर की बजाय इसे लद्दाख कर सकते हैं आप, ठीक है। पश्चिम बिंदु है गोरमाथा गुहार मोती गुजरात में। पूर्वोत्तम बिंदु किविथु अरुणाचल प्रदेश में। और मुख्य भूमि की दक्षिणी सीमा कन्याकुमारी जो आपका तमिलनाडु के अंदर आता है। अब करते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर। ये नेक्स्ट प्रश्न मरकत द्वीप के नाम से जाना जाता है। इजी सा प्रश्न है, आप बता सकते हैं आराम से। मरकत द्वीप के नाम से किसे जानते हैं? अंडमान निकोबार को जाना जाता है। चले नेक्स्ट प्रश्न की ओर। नेक्स्ट प्रश्न है भारतीय मानक समय रेखा। इजी सा प्रश्न है। भारतीय मानक समय रेखा है साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी है, पश्चिमी है सत्तानवे डिग्री कोई नहीं, तो इसका जो आंसर है वो क्या आ जाएगा? साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी दिशांतर। और आज का अंतिम प्रश्न 2020 का लास्ट ओवर, काला पानी विवाद किन दो देशों के बीच में है? फटाफट से उत्तर बता दीजिएगा। काला पानी विवाद है ये भारत और नेपाल के बीच में। काला पानी विवाद किस किस के बीच में है? तो आपका उत्तर आएगा काला पानी जो विवाद है भारत और नेपाल के बीच में है। आज की जो अपनी क्लास थी ये सामान्य परिचय की क्लास थी। सामान्य परिचय में लगभग 20 प्रश्नों में अपन ने लगभग पूरे प्रश्न कवर करने का प्रयास किया और आपको बहुत बहुत धन्यवाद। और कल की क्लास में लेके आऊंगा मैं आपके लिए भौतिक प्रदेश, तो कल की क्लास को देखना ना भूलें। कल भौतिक प्रदेश है उसके महत्वपूर्ण 20 प्रश्न होंगे और ताबड़तोड़ बल्लेबाजी के साथ बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं कल की क्लास में, तब तक के लिए अलविदा। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार। शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब जरूर करें।